नमस्कार, मैं हूं ईशा भार्गव। स्वागत है आपका पिछहत्तर जिलों की पिछहत्तर बड़ी खबरों में। सीएम सीएम योगी का बड़ा बयान, बोले जातिवाद राजनीति ने माफिया पैदा किए, आज तख्ती लटकाकर जान की भीख मांग रहे। डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक बोले अब कोई माफिया किसी को धमकी नहीं दे सकता, जान बचाने को गुंडा माफिया जेल में है। बदायूं निकाय चुनाव, दो धड़ों में बटी सपा, जिला अध्यक्ष और विधायक अलग दावेदारों के समर्थन में उतरे, असमंजस्य में वोटर। मेहंदावल में भाजपा के चुनाव कार्यालय का उद्घाटन, सांसद बोले विपक्ष जीतने नहीं बल्कि जमानत बचाने के लिए चुनाव लड़ रहे। निकाय चुनाव में भाजपा ने सीएम और मंत्रियों को उतारा, अखिलेश यादव एक मई से करेंगे प्रचार, दस महीने से यूपी नहीं आई प्रियंका गांधी। गुड्डू मुस्लिम के परिवार का गांव से हुआ था बहिष्कार, चालीस साल पहले बंद कर दिया गया था हुक्का पानी, घर छोड़कर प्रयागराज पहुंचा था परिवार। बेडरूम में फंदे से लटकी मिली फैशन डिजाइनर की लाश, मरने से पहले इंस्टाग्राम पर पोस्ट किया वीडियो, कहा मुझे किसी ने नहीं समझाया। गोरखपुर में तीन दिनों तक बंधक बनाकर नाबालिग से गैंगरेप, घर से नाराज होकर बिहार से गोरखपुर आई थी। ग्रेटर नोएडा में स्वाट टीम की कुख्यात से मुठभेड़, थार सवार एक लाख के नामी बदमाश मनोज ने चलाई गोलियां। सुल्तानपुर में सोना व्यवसायी ने पांच साल तक नहीं दी जी एस टी, अयोध्या की टीम ने सात दशमलव पांच लाख की पकड़ी चोरी, लाखों के जेवरात भी किए जब्त। नशेड़ियों की धरपकड़ को लेकर चला अभियान, एक युद्ध नशे के विरोध और ड्रिंक एवं ड्राइविंग अभियान के तहत की जा रही कार्रवाई। मऊ नगर निकाय चुनाव, सपा प्रत्याशी ने कहा शिक्षा व्यवस्था पर दिया जाएगा जोर, भाजपा और सपा में होगी टक्कर। स्टैटिक मजिस्ट्रेट ने कार में पकड़े पांच दशमलव पचास लाख रुपए, दो लाख की खरीद ना दिखा पाने पर पैसा जब्त कर मालखाने में जमा कराया।
रेडीमेड कपड़े की दुकान और गोदाम में लगी भीषण आग, ज्वेलरी शॉप भी चपेट में आई, डेढ़ घंटे बाद पहुंची दमकल की गाड़ी। जालौन में पति ही निकला महिला का कातिल, दो दिन पहले लाइसेंसी बंदूक से गोली मारकर की थी पत्नी की हत्या, किसी बात पर हुई थी बहस। मेयर का टिकट मांगने वाले को मिला पार्षद का टिकट, भाजपा नेता बोले पार्टी का फैसला मंजूर, तीन बार रह चुके हैं सभासद। पानी की टंकी के पास पड़ा मिला युवक का शव, गले पर थे खरोच के निशान, परिवार वालों ने लगाया हत्या का आरोप। महामंडलेश्वर चित्त प्रकाशानंद का बड़ा बयान, बोले समलैंगिक विवाह को मिली मंजूरी तो विवादों का होगा जन्म। झांसी में पानी नहीं तो वोट नहीं का बैनर, दो साल पहले पाइपलाइन बिछी, घर घर नल लगे पर पानी आज तक नहीं पहुंचा। बी एच यू ट्रॉमा centre में बवाल के आठ आरोपियों पर केस, मरीजों पर बाहर की दवा लाने की दबाव बना रहे, पकड़े जाने पर किया हंगामा। प्रेमिका के परिजनों की पिटाई से हुई मौत, देवरिया में इलाज के दौरान युवक ने तोड़ा दम, मिलने गया था युवती के घर। हरदोई में सड़क हादसे में दो की मौत, रोलर और बाइक में हुई टक्कर, मुंडन संस्कार में शामिल होने जा रहे थे। हाथरस में अवैध तमंचे के साथ दो युवकों का वीडियो हुआ वायरल, जांच पड़ताल में जुटी पुलिस, एस पी ने सख्त कार्रवाई के दिए निर्देश। मेरठ में कांग्रेस कैंडिडेट के घर में लगी आग, इलेक्ट्रॉनिक का सामान जलकर खाक, विरोधियों पर आग लगाने का लगाया आरोप। kda वी सी के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट, प्लांट आवंटन मामले में उपभोक्ता फोरम ने दिए आदेश, kda ने कहा विधि विरुद्ध। यूपी में कोरोना से लगातार दूसरे दिन चार मौतें, चौबीस घंटे में चार सौ बासठ नए मरीज मिले, लखनऊ और गौतम बुद्ध नगर में सबसे ज्यादा केस।
छियानवे घंटे से भी जारी है आयकर का छापा। गैलेंट ग्रुप मालिकों ने दस कर्मचारियों के नाम पर लॉकर ले रखा था, काले धन से खरीदी प्रॉपर्टी। चायल में पैरामिलिट्री फोर्स संग एस पी ने किया फ्लैग मार्च, बूथों का निरीक्षण कर बोले चुनाव से गड़बड़ी करने वालों को बख्शा नहीं जाएगा। दिखा रहा दबंगई, दबंगई का वीडियो हुआ वायरल, जांच में जुटे पुलिस, पीड़ित परिवार ने दी तहरीर। गजरौला में पुलिस और गौ तस्कर के बीच मुठभेड़, एक को लगी गोली, सी एच सी में भर्ती साथी फरार। औरैया में कानपुर बुंदेलखंड के क्षेत्रीय अध्यक्ष का दावा, इस बार कमल की जीत होगी। औरैया में पुलिस को मिली बड़ी सफलता, तीन शातिर चोर गिरफ्तार, साथ ही पुलिस ने चोरी किया माल भी किया बरामद। चंदौली में नगर निकाय चुनाव को लेकर बी जे पी ने झोंकी ताकत, चुनाव प्रचार में लगाया पूरा जोर। कार ने मोटरसाइकिल को मारी टक्कर, चार लोग घायल, अस्पताल में भर्ती। गाजीपुर में निकाय चुनाव को लेकर बी जे पी का महाप्रचार, डिप्टी सी एम ब्रजेश पाठक ने जनता को किया संबोधित, आज गुंडों में भय है और जनता भयमुक्त है। लखनऊ में डी जी पी ने फुट पेट्रोलिंग करने के दिए निर्देश, फुट पेट्रोलिंग करते हुए सुरक्षा व्यवस्था का लिया जायजा। निकाय चुनाव को लेकर बी जे पी का महाप्रचार, सी एम योगी का ताबड़तोड़ प्रचार, गोरखपुर, कुशीनगर, देवरिया में सी एम की जनसभाएं। बहराइच में कलेक्ट्रेट सभागार में अलंकरण समारोह का हुआ आयोजन, डी एम एस पी ने मेधावी छात्र छात्राओं को किया सम्मानित। बी जे पी का मेगा प्रचार जारी, सुल्तानपुर में ब्रजेश पाठक की जनसभा, सी एम योगी से लेकर दोनों डिप्टी सी एम धुआंधार प्रचार कर रहे हैं। में डॉल्फिन के संरक्षण के लिए जागरूकता अभियान, स्कूली बच्चों को किया गया जागरूक।
पूर्व डिप्टी सी एम दिनेश शर्मा पहुंचे कानपुर देहात, अध्यक्ष पद की बी जे पी प्रत्याशी का किया समर्थन, कार्यक्रम के दौरान विपक्ष पर साधा निशाना। कानपुर में जल निगम अधिकारियों की लापरवाही आई सामने, गंदे नाले के पानी से गंगा हो रही दूषित, नमामि गंगे अभियान की उड़ रही धज्जियां। लखनऊ में एल डी ए की बड़ी कार्रवाई, हजरतगंज, कृष्णानगर और पारा में कार्रवाई, तीन अवैध निर्माण सील। लखनऊ में आवारा कुत्तों का दिखा आतंक, कुत्तों के झुंड ने बुजुर्ग पर किया हमला, जानकीपुरम के सृष्टि अपार्टमेंट का है पूरा मामला। सहारनपुर में कांग्रेस के मेयर प्रत्याशी का बी जे पी पर वार, न्यायालय से जारी नोटिस को लेकर दी प्रतिक्रिया, चुनाव न लड़ने का दबाव बना रही है बी जे पी। चंदौली में पुलिस को मिली बड़ी सफलता, दो शातिर अंतरप्रांतीय शातिर चोर गिरफ्तार। राजनगरी में पुलिस की सराहनीय पहल, लपकागिरी करने वाले के हाथों में होगी कलम। फरीदाबाद में ग्रीवेंस कमेटी की मीटिंग में पहुंचे मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, चौदह में से बारह शिकायतों का किया मौके पर समाधान। कानपुर में सड़क पर पढ़ी गई नमाज, दो हज़ार लोगों के खिलाफ केस दर्ज, पचास। कानपुर में विधायक अमिताभ वाजपेयी ने पुलिस कमिश्नर से की मुलाकात, सपा विधायक ने पुलिस कमिश्नर से सुरक्षा की की मांग। लखनऊ में आजम खान के बयान के बाद भाजपा प्रवक्ता का पलटवार, भाजपा प्रवक्ता राकेश त्रिपाठी ने आजम खान पर किया पलटवार। गोंडा में भाजपा सांसद बृजभूषण शरण सिंह की प्रेस प्रेस कॉन्फ्रेंस, एफ I R दर्ज होने के बाद भाजपा सांसद बोले कोर्ट पर विश्वास है। लखनऊ में पदाधिकारियों के ज्वाइनिंग के बाद कांग्रेस प्रवक्ता का बयान, बी जे पी कमजोर महसूस कर रही है। प्रयागराज में प्रत्याशी के समर्थन में उतरे ब्लॉक प्रमुख, ब्लॉक प्रमुख महेंद्र सिंह मुन्ना ने मीडिया से की बातचीत।
रायबरेली में सीवर लाइन पड़ने के बाद से धंसने लगी सड़क, सड़क धंसने से हो रहे लगातार हादसे। सहारनपुर में नगर निकाय चुनाव का जंग जारी, विकास मुद्दों का दावा कर जनता से वोट देने की अपील की। नगर पंचायत प्रत्याशी ने गिनाई अपनी प्राथमिकताएं। चंदौली में नगर निकाय चुनाव को लेकर आर ए एफ और पुलिस के जवानों ने किया फ्लैग मार्च, आम जनमानस में सुरक्षा का दिलाया एहसास। गोंडा के कर्नलगंज इलाके में महिला की हत्या, सिर पर हमला कर महिला की हत्या, सूचना पर पहुंची पुलिस, मामले की जांच में जुटी। बुलंदशहर में घर में घुसकर दबंगों ने परिवार पर किया जानलेवा हमला, हमले में पीड़ित पक्ष के चार लोग घायल, हमलावरों को बताया जा रहा है आपराधिक रिकॉर्ड। लखनऊ में माफिया और जिला बदर अपराधी लल्लू यादव गिरफ्तार, हत्या लूट सहित अलग अलग थानों में छाछठ मुकदमे हैं दर्ज, अपने घर पर छुप कर रह रहा था आरोपी। लखनऊ में सपा प्रत्याशी पर निर्दलीय प्रत्याशी ने लगाया मारपीट और धमकी देने का आरोप। बीकेटी के भैंसामऊ वार्ड नंबर नौ से निर्दलीय प्रत्याशी हैं राजेश कुमार। लखनऊ निकाय चुनाव के लिए यूपी का संकल्प पत्र जारी, संकल्प पत्र का जिलों में वितरण किया गया शुरू। इस बार बीजेपी के संकल्प पत्र का नहीं होगा विमोचन। लख लखनऊ के इंदिरा नगर में महिला ने लगाई छलांग, ट्रैफिक दरोगा ने नहर में कूदकर महिला की बचाई जान। लखनऊ में सोशल मीडिया ऐप पर युवक ने की दोस्ती, नाबालिग युवती को होटल में बुलाकर युवक ने किया दुष्कर्म, पुलिस ने किया युवक को गिरफ्तार। गाजीपुर में माफिया मुख्तार अंसारी पर गैंगस्टर केस का मामला, अफजाल अंसारी पर गैंगस्टर मामले में आ सकता है फैसला, एमपी एमएलए कोर्ट में चल रहा है केस। शहर में डी एम ने दो अपराधियों को छह महीने के लिए किया जिला बदर, बीबी नगर थाना पुलिस ने की घोषणा, पुलिस ने सार्वजनिक मुनादी कर जिला बदर किए जाने की की घोषणा। कानपुर में kda उपाध्यक्ष IASArvindSingh के खिलाफ जारी हुआ वारंट, सख्त उपभोक्ता फोरम ने जारी किया आदेश, जवाहर विद्या समिति के आवंटन विवाद का मामला। औरैया में घर के बाहर सो रहे पचपन साल के अधेड़ की हुई हत्या, ईंट से कुचल कर की गई हत्या, हत्या किए जाने की सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस।
लखनऊ समेत तिरसठ जिलों में तेज हवा चलने का अलर्ट, बारिश और बिजली गिरने की भी जारी की गई चेतावनी। उनतीस अप्रैल से लेकर एक मई तक उत्तर प्रदेश के कई इलाकों में अलर्ट जारी। आगरा में पर्यटन पुलिस बच्चों को गोद लेकर संवारेगी भविष्य, सामान बेचने वाले बच्चों के हाथों में होगी कलम। निजी संस्थाओं की मदद से शुरू की गई कार्यशाला। गाजीपुर की एम पी एम एल ए court ने सुनाई सजा, गैंगस्टर एक्ट में अफजल अंसारी दोषी करार। अफजल अंसारी को चार साल की सजा। लखनऊ में पहली कक्षा में एडमिशन के लिए न्यूनतम आयु छह साल निर्धारित, केंद्र सरकार की ओर से जारी किए गए दिशा निर्देश। लखनऊ में बगावत ना छोड़ने वालों पर कार्रवाई करेगी बीजेपी, बगावत पर उतरे लोगों की बीजेपी कर रही पहचान। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने सख्त किए तेवर। लखनऊ में परिवहन निगम में साइबर अटैक पर एक्शन, रोडवेज के एम डी संजय कुमार हटाए गए, प्रमुख सचिव वेंकटेश्वर लू को मिला अतिरिक्त चार्ज। लखनऊ में अंसल जांच के नाम पर पुलिस निवेशकों को करती रही गुमराह, शिकायतों की जांच के नाम पर महीनों किया जाता रहा परेशान। अंसल पर सौ से ज्यादा मामले कई थानों पर है दर्ज। पिछहत्तर जिलों की पिछहत्तर बड़ी खबरों में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv. नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।